Welcome to Data for Trader. मैंने इस चैनल पे मल्टीपल ब्रोकर की एपीआई कवर की, जैसे फायर्स है, अपस्टॉक, कोटक नियो, धन, एंजल। इसी ट्रेडिशन को कंटिन्यू करते हुए हम एक और एपीआई एक्सप्लोर करने वाले हैं, वो है XTS Symphony. Symphony XTS की एपीआई यूज करने के लिए आपको ऐसा ब्रोकर चाहिए जो कि XTS API सपोर्ट करता हो। तो जैसे कुछ एग्जांपल हैं, 5paisa है, IIFL है, मोतीलाल ओसवाल है, निर्मल बैंग है, ये सारे ब्रोकर्स हैं जो कि XTS को सपोर्ट करते हैं। इसके अलावा भी बहुत से ब्रोकर्स हैं, मुझे नहीं पता, बट ये जो दो चार प्रॉपर नेम थे वो मेरे को पता है। और मैंने बेसिकली यहाँ पे 5paisa का यूज कर रखा है। सो मैंने पहले 5paisa में अकाउंट ओपन किया, फिर वहाँ से मैंने उसको उसमें XTS को एक्टिवेट कराया। तो जो प्रोसेस एक्टिवेट करने का वो ऑलमोस्ट सारे ब्रोकर्स का सेम ही होता है, बट एक बार आप एक्टिवेट कर लोगे XTS को, उसके बाद का जो प्रोसेस है वो सारा सेम होने वाला है। ओके, तो भले ही आप IIFL के अकाउंट होल्डर हो या फिर आप 5paisa में हो या फिर आप मोतीलाल ओसवाल के हो, जो मैं आपको यहाँ पे एपीआई एक्सप्लेन करूँगा XTS की, उसकी जो प्रोसेस है वो सेम होने वाली है। ओके, वो सेम ही रहेगी सबके लिए, बट जो एक्टिवेशन का प्रोसेस है वो थोड़ा डिफरेंट हो सकता है, तो आपको अपने ब्रोकर से चेक कर लेना है। ओके, मैं यहाँ पे 5paisa के रिस्पेक्ट में इसको एक्सप्लेन करने वाला हूँ। फाइन, मैं आपको स्टेप्स एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ जिसके थ्रू आप XTS को एक्टिवेट कर सकते हो। तो पहला स्टेप क्या होगा, आपको अपने ब्रोकर की सपोर्ट टीम को मेल करना है। Okay, in case of 5paisa आपको मेल करना है support at the rate five paisa dot com. After that email you will receive ID password from XTS team. So you will see this kind of email, जहाँ पे आपको XTS के साइड से log in ID and password मिल जाएगा। Okay, after receiving ID password आपको जाना है यूआरएल पे। तो 5paisa केस में यूआरएल है X T S M U M dot five paisa dot com. ये यूआरएल हर एक ब्रोकर का डिफरेंट होगा। In case of 5paisa you will see this page here. Okay, और यहाँ पे आपको साइन अप करना है, तो आपको यहाँ पहले क्रिएट एन अकाउंट करना है। ओके, आपको जो आईडी पासवर्ड मिला है उसको यहाँ पे इंटर नहीं करना है। फाइन, पहले आपको यहाँ पे क्रिएट एन अकाउंट करना है। उसके बाद आपको फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, यहाँ पे आईडी, ओके, जो आपको ईमेल में मिला था आईडी, सेम आईडी यहाँ पे आपको इंटर करनी है and set your password. Fine, once you sign up successfully you can log in from here. Okay, अब आपको log in ID and password जो आपने अभी सेट किया था क्रिएट एन अकाउंट के टाइम पे वो इंटर करना है। Okay, after log in you will see this kind of page, but यहाँ पे ऐप नहीं होगा, ये ऐप मैंने क्रिएट किया है। तो अभी मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा कैसे ऐप क्रिएट करना है, बट आप ये समझ लो कि ऐसा कुछ पेज आएगा। फिर आप सोचो कि यहाँ पे जो आईडी पासवर्ड मिला था, आईडी का तो यूज हम कर रहे हैं, पासवर्ड का यूज कहाँ पे होने वाला है। तो पासवर्ड हम यूज करेंगे जैसे ही आप लॉग इन करोगे, आपको जाना है माई प्रोफाइल में and you will see here trading ID verified. Okay, तो यहाँ पे आपके केस में अनवेरीफाइड होगा। ईमेल में जो पासवर्ड रिसीव हुआ था उसको आपको इंटर करना है and then your trading ID is verified. जैसे मेरे केस में ऑलरेडी वेरीफाइड है, ये सारे स्टेप मैंने ऑलरेडी कर रखे हैं अपने सिस्टम पे, इसलिए मैं आपको एक्सप्लेन नहीं कर सकता, बट जो मैंने आपको बताया है आपको सेम वे में फॉलो करना है। ओके, वैसे मैं नहीं बताऊंगा तो आप कर ले जाओगे, it's a very easy thing. एक बार आपने अपनी आईडी वेरीफाइड कर दी, now come to my app and then open this create new application. अब यहाँ पे आपको ऐप क्रिएट करना है, जैसा हम हर एक ब्रोकर में करते हैं, सारे ब्रोकर में यही फंडा है कि आपको ऐप क्रिएट करना होता है। यहाँ पे दो ऐप है, एक मार्केट डेटा, एक इंटरेक्टिव ऑर्डर एपीआई। तो let's create one by one. तो लेट्स से कि मैं पहले यहाँ पे क्रिएट करता हूँ इंटरेक्टिव ऑर्डर एपीआई की। ओके, तो let's name it anything. Okay, it's up to you.
And you will see here new app create successfully. Okay, आपको यहाँ पे लास्ट में मिल जाएगा इंटरेक्टिव ऑर्डर एपीआई। इसी तरह से आपको मार्केट डेटा एपीआई भी क्रिएट करनी है। So again come to here and create new application. इस बार हम सेलेक्ट करेंगे मार्केट डेटा एपीआई, तो click on market data API and again name anything. अब यहाँ पे मैंने दो ऐप क्रिएट कर दिया, एक है interactive order API and second है market data API. You can also observe here अपना जो ऐप है ये डीएक्टिवेट है। सो, इसको एक्टिवेट होने के लिए आपको वेट करना पड़ेगा। जैसे यहाँ मैंने ऑलरेडी दो ऐप क्रिएट किए थे, इसका स्टेटस आप देखिए एक्टिवेट हो चुका है। जैसे ही आपका ऐप एक्टिवेट होगा आपको ईमेल मिल जाएगा। तो जैसे ही आपको एपीआई एक्टिवेट होने की कंफर्मेशन मिल जाएगी, now you can use your XTS API और फिर हम अपना काम स्टार्ट कर सकते हैं Python में इसको इंटीग्रेट करने का। ये कंप्लीट स्टेप था XTS API को एक्टिवेट करने के लिए और मैंने इसको 5paisa के कंटेक्स्ट में एक्सप्लेन किया है। आपका जो भी ब्रोकर होगा, ओके, आपको उसके कंटेक्स्ट में से फॉलो करना है। ओके, और you can simply connect your support team and they will guide you how to activate XTS। Okay, तो अपना फोकस एक्टिवेट करने पे नहीं है, हमें देखना है कि इसे कैसे हम Python में इंटीग्रेट कर सकते हैं। ओके, तो हम आते हैं मेन टॉपिक पर अपने। तो मेरे पास जो दो एक्टिवेट एपीआईज है, यहाँ पे आपको मिल जाएंगे दो activate API, in my case this one. तो मैं इनको यूज करूँगा आपको एक्सप्लेन करने के लिए। XTS API के रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन के लिए आपको जाना पड़ेगा गिटहब पेज पे। सो ये आपका गिटहब पेज है Symphony XTS का। गिटहब पेज पे आपको डॉक्यूमेंटेशन की लिंक मिल जाएगी, you can open from here. So open this market data front API and this one in trading front. Okay, तो यहाँ पे आपको डॉक मिल जाएगा, बट डॉक से आपको जो भी हेल्प मिलता है, बट मेरे को तो कोड से ही आइडिया मिल गया था कि क्या यहाँ पे करना है मेरे को। XTS के Python पैकेज को यूज़ करने के लिए अपने को यहाँ फाइल डाउनलोड करनी पड़ेगी, जहाँ पे कोई पिप इंस्टॉल वाला फीचर नहीं है। ओके, तो how you can download this file. So यहाँ पे आपको जाना है कोड एंड यहाँ पे क्लिक करना है डाउनलोड जिप। मैंने अपने डेस्कटॉप पे ऑलरेडी ये फाइल डाउनलोड कर रखी है, तो I am going to extract this one first. Okay, so let's wait and extract here, extract to Python SDK, fine. Okay, तो ये एक्सट्रैक्ट हो गया एंड ओपन this one. अब यहाँ पे सारी फाइल आ चुकी हैं। अब मेरे को इस फाइल को रिलोकेट करना है जुपिटर लैब में, जहाँ पे हम इसको एक्सेस कर सकते हैं। ओके, सो मैं क्या करूँगा, मैं सारी फाइल कॉपी कर लेता हूँ, just copy this all this thing. अब हम इसको रिप्लेस करेंगे जुपिटर लैब में। Okay, so come back to our Jupyter lab. अब यहाँ पे मैं आता हूँ और मेरे को यहाँ पे फोल्डर क्रिएट करना पड़ेगा। Okay, so I am going to create a folder here. So let's create a one more folder. So you can click here, okay, new folder, and I am going to name this one here. Okay, so I am going to name it XTS, uh, 5paisa. Okay, because it's belong to 5paisa, so I'm just going to create this one and fine, open this one. अब मुझे इस फोल्डर में सारी फाइल्स को पेस्ट करना है। ओके, ये जो पूरी फाइल थी जो मैंने अभी डाउनलोड किया था, इसको मुझे यहाँ पे शिफ्ट करना है। तो आप इजीली कर सकते हो। तो आपको क्या करना है, पहले मैं यहाँ पे एक फाइल क्रिएट कर लेता हूँ। So open here new notebook.
अगर आपको पता है कि ये लोकेशन कहाँ पे है, you can directly paste your code here, but अगर आपको नहीं आइडिया है so what you can do, just type here import OS, okay, and just type here OS dot get current working directory CWD, okay, and run this one, and you can see here ये लोकेशन है मेरी बेसिकली। तो मुझे इस लोकेशन पे पेस्ट करना है। So let's open this location. ये बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, मैं यहाँ पे डिटेल में आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ, but you can easily do this one. So sorry, यहाँ पे मेरे को एक और स्लैश रिमूव करना पड़ेगा। फाइन, ओके, ये लोकेशन है, you can see XTS 1। अब यहाँ पे मेरे को फाइल पेस्ट करनी है, so come back again and यहाँ पे मैं सारी फाइल कॉपी करता हूँ and paste here. Okay okay, तो बेसिकली मैंने सिम्फनी सिंटेक्स की लाइब्रेरी से फाइल डाउनलोड की, उसको मैंने शिफ्ट कर दिया जुपिटर लैब के वर्किंग डायरेक्टरी में, ताकि मैं इसको एक्सेस कर सकूँ। सिंपल। अब हम चेक करते हैं कि अपनी जो एपीआई एक्टिवेट हुई है वो प्रॉपर वर्क कर रही है कि नहीं कर रही है। तो इसके लिए एक और लास्ट चेंज आपको करना पड़ेगा, वो है config dot I N I. यहाँ पे आपको ओपन करना है। ओके, यहाँ पे आपको यू आर एल चेंज करनी होगी अपने ब्रोकर के अकॉर्डिंग। तो मैं यहाँ पे 5 पैसे के अकॉर्डिंग यहाँ पे चेंज कर रहा हूँ। तो 5 पैसे केस में बहुत ही सिंपल है, you can, you have to place this U R L here. Okay, so copy this one and paste here. आपका अगर ब्रोकर लेट से कुछ और है, IIFL है, मोतीलाल है, तो आपको वहाँ पे अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे चेंजेस करने पड़ेंगे। ये आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी आपके सपोर्ट टीम से। इनकेस ऑफ 5 पैसा यहाँ पे आपको चेंज करना है root equal to this one and save this one. तो बेसिकली मुझे यहाँ पे कर्नल को रिस्टार्ट करना पड़ेगा सम टाइम, यहाँ पे ये रिफ्लेक्ट नहीं होता है, so I have to restart again kernel. Finally we are able to write some code. और पहले अपने को इंपोर्ट करना होगा connect dot P Y. So let import connect dot P Y first. So write this one connect from connect import XTS connect. और आपको यहाँ पे एग्जाम्पल में सैम्पल कोड मिल जाएंगे, तो आपको ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है। You can go on the top. Okay, यहाँ पे मैंने सेम कोड, अ, कॉपी किया है एंड आपको यहाँ पे कॉपी करना है from this one to here, यहाँ तक। Okay, and just paste here. अब यहाँ पे आपको रिप्लेस करना होगा एपीआई की, सीक्रेट की। ओके, और क्लाइंट आईडी नहीं चाहिए, यूजर आईडी नहीं चाहिए। You can delete all this thing, और इसको भी आप डिलीट कर सकते हो यहाँ तक पूरा। फाइन। एंड मैं इसको क्या कर रहा हूँ, इसको मैं यहाँ पे एक अलग सेल में रिप्लेस कर दे रहा हूँ। Okay, and I think everything is fine. अब यहाँ पे आपको एपीआई की सीक्रेट की रिप्लेस करनी है। So come back to your 5paisa dashboard and यहाँ पे मेरे को मिल जाएगा एपीआई की, copy this one, paste here, और यहाँ पे मेरे को रिप्लेस करना सीक्रेट। तो सीक्रेट तो सीक्रेट ही रहेगा। So I am going to replace this one and minimize this one. Okay, API key and secret key मैंने रिप्लेस कर दी है। अब इसे मैं हाइड कर देता हूँ। So hide this one. Okay, so let execute this code and see what happen. So run this one and wait, sorry, okay, so I forget to execute this cell. Okay, so मेरे को इसे डिफाइन करना पड़ेगा पहले। So let me execute this cell first.
Fine. So now API key and secret key is defined and again run this one and finally we are done. और हमने यहाँ पे सक्सेसफुली लॉगिन कर लिया। You can you can see a response. Okay, अब हम चेक कर लेते हैं अपनी मार्केट डेटा एपीआई। यहाँ पे मैंने क्या किया था, यहाँ पे हमने इंटरेक्टिव एपीआई को चेक किया है। ओके, अब चेक कर लेते हैं मार्केट डेटा एपीआई, उसको कैसे चेक करना है। So what you can do, you can again open this example और यहाँ पे आपको लास्ट में कोड मिल जाएगा मार्केट डेटा एपीआई के regarding. You can again copy the whole code. Okay fine, sorry, you can copy from here to here and again paste here. अब यहाँ पे भी आपको ये सब नहीं चाहिए। Okay, you don't need this one dealer and all this stuff, just delete this one. यहाँ पे हमें एपीआई की एंड सीक्रेट की रिप्लेस करनी है मार्केट वाली। Okay, so again I am going to change this thing underscore M, जिससे हमें ये पता चल पाए कि ये मार्केट की एपीआई है। ओके, अब यहाँ भी हम रिप्लेस कर लेते हैं। So come back to again your dashboard और यहाँ पे आपको मिल जाएगा मार्केट डेटा एपीआई। तो again copy your API key, okay, paste here और यहाँ कॉपी करेंगे हम सीक्रेट की। ओके, मार्केट डेटा की एपीआई की एंड सीक्रेट की को मैंने रिप्लेस कर दिया है, तो अपने को ये वेरिएबल भी चेंज करना पड़ेगा। सो यहाँ पे अपने को इसे एपीआई सीक्रेट को भी यहाँ पे चेंज करना है। Okay, so now everything is fine and let me minimize this one again and run this one and let's see what happen and you will see here ये भी लॉगिन हो गया। तो हमने यहाँ पे दोनों ऐप चेक कर ली है, interactive order API and market data API, ये कैसे इसे लॉगिन करना है और लॉगिन भी सक्सेसफुल हो गया है। अब हम इसको यूज़ कर सकते हैं बाकी के प्रोसेस के लिए, कैसे ऑर्डर प्लेस करना है, कैसे लाइव फीड लेना है, ये सारा पार्ट हम कवर करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। बट आज के लिए इतना ही था। Okay, so thanks for watching this video, see you soon my next one, over and out, bye.